Good morning everyone. कैसे हैं सब बच्चे? How are you and how is your study? Hope everyone is well. तो आ जाओ बच्चों, शुरू करते हैं अपने वर्क को। I welcome you in this channel English by Janmesh sir and today we do have this set number 29। और बच्चों हम फिर से प्रैक्टिस करने वाले हैं अपने पेडागोजिकल क्वेश्चंस की। तो class has been designed specially for CTET, also it would be useful for UPTET and SUPERTET. So basically the questions of PYQs have been taken over here. तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बेसिकली बच्चों आपके लिए लिए गए हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सब बच्चे पहुंच गए हैं क्लास में, सब बच्चे आ जाएं। As I can see here, Parul, Preeti, Mathematics, Anju, Anuj, Chandni, Priyanka, Meenakshi, Ved Pandey, Kajal, Ruchi, Parul, Rajyanti, Mohammad Sameem जी बच्चों, Alpana, Itishri, Krishna, very good morning बच्चों। चलिए सभी लोग पहुंच गए, इसका मतलब ठीक है। टाइम के लिए चांदनी आपको वही टेक्निक यूज करनी पड़ेगी जो हमने क्लास में आपको बताई थी, यानी रिवर्स टेक्निक। उस पर बेटा फोकस करें तो आप इसमें बेहतर कर पाएंगे। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 आपका पहुंच चुका है और क्वेश्चन नंबर 1 हमारा है आज के लिए। आज का बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, a child centred classroom is characterized by. तो बच्चों एक चाइल्ड सेंटर्ड वेरी अगर बच्चों मैं नोट लगा दूं यहीं पे, very teachers and active learners, है ना, लिखता हूं तो आंसर फोर, अब variety learning activities for learners. तो बेसिकली वैरायटीज की हम बात कर रहे हैं, वही हेलो एवरीवन, अब आ रही है बच्चों आवाज आपको? होप के आवाज अब आ रही है। तो ठीक है बच्चों, अब शुरू करते हैं, इसको देख लेते हैं। कोई प्रॉब्लम थी वॉइस की तो अब हमारी ठीक हो गई है जी बच्चों। तो वापस आ जाएंगे सब लोग यहीं पे, हम इसी क्वेश्चन पे वापस आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 पे। तो देखो क्वेश्चन क्या बना, which of the following is not legitimate. वो नोट की बात कर रहा है बच्चों, तो नोट में हम क्या देखेंगे, तो हम नोट में इसमें आंसर करेंगे बच्चों जी बिल्कुल 2 का सी बनेगा। अगर हम सी की बात करें, to rank learners on the basis of curricular, uh, basis of marks, तो ये बच्चों कोई भी हमारा लेजिटिमेट पर्पज नहीं होगा एक असेसमेंट का कि उन्हें एक रैंक में रखना। Getting everyone? Question number next देखते हैं, 3 नंबर क्वेश्चन क्या बना बच्चों यहाँ पे, 3 नंबर कहता है कि when students learn a language for bright employment opportunities, तो उनका मोटिवेशन कैसा होगा। <clears throat> सब बच्चों को मैं बता दूं कि मोटिवेशन बच्चों बेसिकली आपका दो तरह का होता है। अगर हम मोटिवेशन की बात करें तो ये बच्चों दो तरह का बनता है, एक होता है इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक, दूसरा होता है बच्चों एक्सट्रिंसिक।
इंट्रिंसिक वो होता है जो आपके अंदर से आता है, आपके दिल से निकलती है आवाज, लेकिन एक्सट्रिंसिक वो होता है जो हमें बाहर से मिलता है। इस बाहर से मिलने वाले की जो, अ, अमाउंट हम कहें तो एक तरह से ज़्यादा होती है और इसकी कम होती है, जबकि रियलिस्टिक यही है। तो अब अगर किसी लैंग्वेज को लर्न करने की ब्राइट फ्यूचर के लिए, ब्राइट एम्प्लॉयमेंट के लिए, यानी एम्प्लॉयमेंट आपके पास है, आप उसे ब्राइट में बदलना चाहते हैं, तो बच्चों ये कहीं ना कहीं इंट्रिंसिक होगा, आपके अंदर से आवाज आ रही है। तो आंसर क्या बनेगा आपका? ए। Getting everyone? और अगर बच्चों मैं कहूं कि दूसरों को देख के, जैसे दूसरा पर्सन कोई आईएएस बन गया या दूसरा पर्सन कोई लेक्चरर बन गया, आपके मन में आए तो ये कैसा बन जाएगा? ये एक्सट्रिंसिक होगा फिर। लेकिन यहां पे जो आंसर है वो आपका इंट्रिंसिक बनेगा। Clear to everyone? Question number 4 पे आते हैं बच्चों, और देखो 4 नंबर क्या कहता है आपको। A teacher uses a report from a newspaper to teach writing. मतलब टीचर क्या करता है, न्यूज़पेपर की एक रिपोर्ट लेता है आपको राइट करवाने में। लिखा है the material used for teaching is referred as, ये कैसे रेफर किया जाएगा? Realistic material, new, uh, natural material, authentic या बच्चों एक्सटर्नल। आंसर कीजिए। 4 का ए रियलिस्टिक, ओके। सब बच्चे बताएंगे जो मटेरियल हमने यूज किया है वो कैसा मटेरियल होगा, रियलिस्टिक, नेचुरल, ऑथेंटिक या बच्चों एक्सटर्नल। ठीक है, ठीक है बच्चों ध्यान से देखो, रियलिस्टिक नहीं, इसको हम कहेंगे एक्सटर्नल मटेरियल। ये आंसर जो बनेगा आपका एक्सटर्नल। बेसिकली क्या है, एक चीज आपके करिकुलम में होगी, जैसे भाई मैं कह दूं आपकी बुक्स हैं, आपकी बुक्स हैं, आपका, अ, टोटल यूनिक करिकुलम है, जो भी सिलेबस है वो आपका करिकुलम हो गया। लेकिन जब भी कोई चीज आप जैसे कोई न्यूज़पेपर ले लिया या फिर आपने किसी होर्डिंग ले लिया, ये सारा एक्सटर्नल मटेरियल बनेगा। ठीक है जी, जी ठीक है। ये 30 क्वेश्चन CTET की तो है ना बेटा, उसी बेस पे हैं, और किस बेस पे हैं बताओ मुझे। रियल है ये बच्चों, एक्सटर्नल मटेरियल बनेगा, ध्यान से देखेंगे आप लोग। अगले क्वेश्चन पे आएंगे। When a test item expects learners to use tense, forms, voice, connectors, prepositions and articles accurately, such an approach can be called. ऐसी अप्रोच को हम क्या कहेंगे, तो बताएं सब बच्चे। जब हम एक टेस्ट आइटम को एक्सपेक्ट करते हैं लर्नर से, काहे के लिए यूज करने के लिए, टेंस की, फॉर्म्स के लिए, वॉइस के लिए, कनेक्टर्स के लिए, तो बच्चों क्या बनेगा? Integrated grammar, asserted grammar, mixed grammar या इम्प्रॉपर ग्रामर? बताएंगे सब लोग। 100% ये 5 का ए बन जाएगा, क्योंकि भाई सीधे से हम देखें ग्रामर प्रैक्टिस भी है उसमें, ग्रामर के टास्क भी हैं और उसमें ग्रामर टेस्टिंग भी है, सारे बन जाएंगे। तो आंसर हमारा ए बनेगा।
क्वेश्चन नंबर देखते हैं बच्चों सिक्स। अब देखो इसको ध्यान से देखेंगे, मिनिमल पेयर्स। कुछ बच्चों को पता भी होगा कि मिनिमल पेयर्स क्या होते हैं। Are usually use to give practice in, किसमें प्रैक्टिस देते हैं बच्चों? अच्छा, जिन बच्चों को ब्लर हो रही है वो उसकी क्वालिटी को चेंज कर लें। देखो बच्चों इसको समझो, मिनिमल पेयर्स की कंडीशन समझेंगे सब बच्चे, मैं एक बार आपको समझा देता हूं। जी सी कह रहे हैं सब बच्चे। देखो बहुत ज्यादा पूछा जाता है क्वेश्चन फोनीम, इसको माइंड में फिक्स कर लो। फोनीम क्या होता है बच्चों, ये क्वेश्चन बना है कि व्हाट इज फोनीम, ये क्वेश्चन भी बना है। तो आप कहेंगे फोनीम है स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ साउंड। क्या है बच्चों? स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ साउंड को हम फोनीम कहते हैं। जैसे इस वर्ड को मैं आपको समझाता हूं, सिंपल सा एक वर्ड लेते हैं डॉग। बच्चों डॉग कैसे बना है? डी यानी कि ड, ओ से बना ओ और जी से बना ग। तो ध्यान से देखो इसका प्रोनाउंसिएशन बना बच्चों डॉग, राइट। और इसमें कितनी <coughs> स्मॉलेस्ट साउंड बन गई, एक साउंड डी की, एक साउंड ओ की और बच्चों एक साउंड जी की। तो तीन छोटी छोटी साउंड बनी। ये तीन छोटी छोटी साउंड क्या कहलाती है? फोनीम। पकड़ पा रहे हैं? बहुत अच्छे बच्चों, बिल्कुल ठीक है रोशनी। तो बच्चों ये तीन साउंड यानी इस वर्ड में डॉग में तीन फोनीम है हमारे पास, एक, दो और तीन। इसका पूरा प्रोनाउंसिएशन क्या बन गया बच्चों? डॉग। अब ध्यान से देखो, मैं ये वर्ड बताता हूं आपको, सी एच ई ए पी, और बच्चों एक वर्ड है आपका सी एच आई पी। तो देखो चीप में कैसे कैसे बनेंगे, एक बनेगा च, एक बनेगा ई और एक बनेगा प। वन, टू और थ्री। चिप में कैसे बनेगा? सी एच एक, आई दो और बच्चों पी तीन। तो तीन ही इसमें है और तीन ही इसमें है। अब जरा इन दोनों वर्ड्स को देखो सब लोग, ये वर्ड और ये वर्ड, अगर हम इनमें डिफरेंस बनाएं तो सिर्फ एक साउंड का डिफरेंस है बीच वाली का। सी एच, सी एच सेम है, ये दोनों सेम है, और बच्चों पी भी हमारा सेम है, सिर्फ किसमें ई ए और आई, इनमें डिफरेंस है। तो जब भी कभी आप दो वर्ड्स ऐसे देखेंगे जिसमें सारी सिर्फ एक साउंड या एक फोनीम का डिफरेंस हो, वो बच्चों आप मिनिमल पेयर्स कहलाते हैं। क्या कहते हैं हम इनको? मिनिमल पेयर्स। तो अब जब क्वेश्चन बनेगा आपका, एक तो आप पहचान सकते हैं, कभी पूछ ले कि which of the following are the minimal pairs, आप बता देंगे। और बच्चों अगर हम देखें तो इसमें लिखा है usually use to give practice in, किसकी प्रैक्टिस करेंगे? प्रोनाउंसिएशन की, क्योंकि साउंड बेस्ड है। बोलो सब बच्चे पकड़ पाए इस बात को कि नहीं? फोन में प्रॉब्लम है, अच्छा, फर्स्ट डे क्लास में, बहुत अच्छी बात है बच्चों, पकड़ में आ गई बात आपको। तो आंसर आते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम। अब देखो कहते हैं वो prediction, prediction as a sub skill किस में यूज की जाती है? सब बच्चों को मैं बता दूं, ध्यान से देखो कि आपके पास जो लैंग्वेज स्किल्स होती हैं बच्चों चार होती हैं, L S R W, listening, speaking, reading and writing. हमने कहा बिल्कुल ठीक है जी, ये तो करेक्ट बात है। लेकिन आगे क्या होगा बच्चों, उन लैंग्वेज स्किल्स की सब स्किल्स भी होती हैं। जैसे ये जो लिसनिंग है, लिसनिंग की होंगी, स्पीकिंग की होंगी, रीडिंग की होंगी, राइटिंग की होंगी। अब जब प्रेडिक्शन आप करते हैं तो प्रेडिक्शन बच्चों रीडिंग में करते हैं। टीचर आपको हेडलाइन दिखाता है और हेडलाइन दिखाने के बाद में पूछता है बताओ बच्चों आगे से मटेरियल में क्या लिखा है, प्लॉट में क्या लिखा है, तो ये प्रेडिक्ट करते हैं आप, तो किसकी बन गई, रीडिंग की। इसी तरह से अगर बच्चों मैं स्कैनिंग की बात करूं कि भाई स्कैनिंग है, स्कीमिंग है, ये सब की सब किसकी सब स्किल्स होंगी, ये भी रीडिंग की बनेगी। अगर मैं आपसे कह दूं डिक्टेशन, जिसको श्रुत लेख कहते हैं, डिक्टेशन, तो ये बच्चों किसकी बनेगी, आपके राइटिंग की बनेगी। जानते हैं सब बच्चे? बहुत अच्छे बच्चों, तो सेवन का आंसर आपका सी बन गया। अब देखो क्वेश्चन नंबर एट को देखेंगे। A teacher gives many sentences and ask her students to arrange them into a letter. Words बहुत सारे हैं, उनका लेटर बनाना है आपको। यूजिंग देखो, ऑर्गेनाइज करना, ध्यान से देखेंगे, ऑर्गेनाइज करना, ड्राफ्ट करना, बच्चों एडिट करना, है ना, ये सारे किसमें आते हैं, ये सारे राइटिंग में आते हैं। करेक्ट बात है कि नहीं? जी बिल्कुल ठीक है। कृष्णा वीडियो तो चल रहा है बेटा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। The language skills that can not be assessed through a traditional pen paper test, उनको हम क्या कहेंगे? सब बच्चे जानते हैं ये जो एल एस आर डब्ल्यू है बच्चों, इसमें एल एस तो यानी लिसनिंग एंड स्पीकिंग आपकी होती है ओरल, और रीडिंग एंड राइटिंग कैसी होती है, रिटर्न। सब बच्चों को पता है इस बात का। तो अब आप मुझे बताओ, अगर ट्रेडिशनल पेन पेपर की हम बात करें, पेन पेपर टेस्ट, तो बच्चों हम किसको नहीं देख सकते, लिसनिंग एंड स्पीकिंग को, क्योंकि दोनों कैसी हैं, ओरल हैं। इनमें हमें पेन पेपर चाहिएगा। Is that clear to everyone? तो आंसर बच्चों हमारा क्या बनेगा, डी। बहुत अच्छे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम टेन नंबर पे। Which of the following is not a study skill? तो वो कह रहे हैं इनमें से स्टडी स्किल्स कौन सी नहीं है। बच्चों ध्यान से देखो, आप अगर कहें नोट टेकिंग, अगर आप कहें बच्चों नोट मेकिंग, अगर आप कहें ग्रेस्पिंग, मेमोराइजिंग एटसेट्रा, ये सारे के सारे यूज ऑफ डिक्शनरी, तो ये सब के सब स्टडी स्किल्स में आएँगे कि नहीं? गेटिंग इन्फॉर्मेशन, एनसाइक्लोपीडिया को आप देखते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन ये जो लिखा है राइटिंग फॉर्मल रिपोर्ट्स, तो बच्चों ये किसी एडिटर का काम होता है, ये किसी अखबार के एडिटर का काम है, है ना, आपका नहीं है, ये स्टडी स्किल नहीं है, बल्कि प्रोफेशनल वर्क हो गया। तो आंसर आपका क्या बन जाएगा यहाँ पे, फोर। बहुत अच्छे बच्चों, वेरी गुड।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं, when a teacher uses lessons in science and social science, मतलब क्या कर रहा है टीचर, साइंस और सोशल साइंस के बच्चों यूज कर रहा है, और वो भी क्या पढ़ाने के लिए, to teach language. Such an approach can be termed as, वो कैसे टर्म होगी? तो देखो साइंस और सोशल साइंस में english पढ़ाना या लैंग्वेज पढ़ाना, इसका मतलब टीचर क्या कर रहा है, वो डिसिप्लिन वाइज तो नहीं जा रहा है बच्चों, वो लैंग्वेज अक्रॉस करिकुलम कर रहा है, यानी लैंग्वेज अक्रॉस करिकुलम का मीन्स है करिकुलम से अलग चल रहा है। पढ़ाना उसे कैसे चाहिए था, डिसिप्लिन वाइज, लेकिन वो कैसे जा रहा है, लैंग्वेज अक्रॉस करिकुलम, करिकुलम के पार निकल गया है। तो आंसर बच्चों हम इसमें क्या बनाएंगे, यहां पे सी बनाएंगे। ऑलराइट एवरीवन, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब ये कहते हैं remedial teacher, uh, teaching refers to, ये किस तरह की टीचिंग को बताता है? To address gaps in learning after the regular school hours, to help bright learners excel, या फिर टू टेस्ट लर्नर्स पीरियोडिकली। काहे के लिए बच्चों हम यूज करेंगे? तो 12 का आंसर हमारा 100% बच्चों ए आएगा। बहुत अच्छे, ये हमारी लर्निंग के गैप्स को फिल करता है, सबसे बड़ी बात ये है, तो filling the gaps of learning. अब देखो इसमें 13 नंबर में क्या कह रहा है वो, language skills should be taught. Language skills को बच्चों हम कैसे पढ़ा सकते हैं? आइसोलेशन में, क्लियर एक्सप्लेनेशन से, इंटीग्रेटेड मैनर में, या बच्चों थ्रू इमिटेशन। कैसे बनाएंगे बताओ? एग्जैक्टली बच्चों 13 का सी, आप उन्हें इंडिविजुअली नहीं पढ़ा सकते। लैंग्वेज स्किल्स कौन सी है आपकी? एल एस आर डब्ल्यू। ये एक इंटीग्रेटेड मैनर में होंगी, जिसमें सबसे पहले बच्चों आपकी लिसनिंग, फिर स्पीकिंग, फिर reading and for writing. Writing यानी सबसे बाद में लीस्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी है आपकी? लिसनिंग, जो कि प्रीनेटल पीरियड में शुरू हो जाती है। कहां पे शुरू हो जाती है बच्चों? Prenatal period, prenatal period. Next question पे आते हैं 14 number. After reading a story, ध्यान से देखो, reading a story on fish, a teacher asked children to answer, imagine you are a fish in pond, what do you see around you? तो बच्चों अगर एक ये पॉन्ड है और पॉन्ड में आपको फिश बना दिया गया, तो हर बच्चा अलग तरह से देखेगा, पूरे के पूरे पॉन्ड को हर बच्चा अलग तरह से देखेगा। तो इसका कोई एग्जैक्ट आंसर नहीं है, बल्कि क्या बनेगा, इसको हम कहते हैं बच्चों ओपन एंडेड, यानी जितने बच्चे होंगे सब अपनी अपनी तरह से देख के उसको बताएंगे कैसा कुआं है, कोई ऊपर की तरफ देखेगा, कोई साइड, कोई नीचे, कोई पानी को देखेगा, सब अलग-अलग बनाएंगे। ठीक है जी, बहुत अच्छे बच्चों, सेकंड बनेगा आपका answer. Which of these is of primary importance for creative writing? अगर बच्चों आप क्रिएटिव राइटिंग करते हैं तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट प्राइमरी इंपॉर्टेंस का क्या बनेगा? Correct spelling of words, legible handwriting, या फिर presentation of ideas in an original way, या command over grammar and punctuation. Answer कीजिए सब बच्चे।
बिल्कुल सही बात है बच्चों, ये आपका बनेगा थ्री। देखो ये होने चाहिए, करेक्ट स्पेलिंग वर्ड्स हो, लेजिबल हैंडराइटिंग हो, कमांड ओवर ग्रामर हो, लेकिन जो लिखा है ना presentation of ideas in an original way, ये क्रिएटिव राइटिंग का प्राइमरी पर्पज बनेगा। एग्जैक्टली। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, कन्वेंशंस ऑफ राइटिंग इंक्लूड। तो खुद बच्चे बताएँ सब लोग कि कन्वेंशन ऑफ राइटिंग क्या रहती है। Story, idea, proper punctuation, imagination या बच्चों गुड vocabulary. तो क्या आंसर बनाएँगे हम इसमें? Conventions of writing include story ideas, proper punctuation, imagination या फिर डी। हाँ जी बच्चों बताइए। कुछ बच्चे सी कह रहे हैं, कुछ डी कह रहे हैं। बच्चों सी बनेगा, इमेजिनेशन होनी चाहिए हमेशा। कन्वेंशन जो है वो राइटिंग की क्या इंक्लूड करती है? इमेजिनेशन। अगर इमेजिनेशन नहीं है तो हम उसमें, अ, नहीं लिख सकते, राइटिंग वुड नॉट बी प्रॉपर। तो आंसर क्या बनेगा आपका? सी। बहुत अच्छे। 17 को देखेंगे आप लोग। Teacher should help learners acquire rich imagination. Teacher को क्या करना चाहिए? रिच इमेजिनेशन के लिए यूज करना चाहिए। And ability out of the box to develop their skill. तो बताओ कैसी स्किल्स को डेवलप करने के लिए क्या लिखा है? Out of the box. सो बताएँ बच्चे, रिच इमेजिनेशन और एबिलिटी टू थिंक के लिए हमें क्या करना होगा? किस, किस स्किल को डेवलप करना है यहाँ पे? टेलिंग स्टोरीज को, जनरेटिंग न्यू आइडियाज, स्पीकिंग वेल या फिर क्रिटिकल थिंकिंग। बच्चों बच्चों 17 का आपका बी बनेगा, बी। आप बी पे गलत जा रहे हैं। जनरेटिंग न्यू आइडिया की क्रिटिकल थिंकिंग। क्रिटिकल थिंकिंग वहाँ पे आती है जहाँ पे किसी चीज के आप पॉजिटिव और नेगेटिव को दोनों को देखते हैं, क्रिटिकली आप उसको एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पे जनरेटिंग न्यू आइडिया, इसी के लिए हमारी इमेजिनेशन होनी चाहिए और इसी के लिए हमारी एबिलिटी टू थिंक को आउट ऑफ द बॉक्स होना चाहिए। तो आंसर क्या बन गया बच्चों आपका? बी। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर 18 पे आएँगे। क्वेश्चन नंबर 18 कहता है while asking learners to read the text silently, ध्यान से देखो, द टीचर शुड, टीचर को क्या करना चाहिए? मतलब बच्चों से क्या कहना है कि टेक्स्ट को साइलेंटली, इसका मतलब बच्चों कैसे करें वो साइलेंट रीडिंग, वो क्या कर रहे हैं आपकी साइलेंट रीडिंग। तो इसके लिए क्या सी अ टाइम लिमिट या फिर करेक्ट देयर रिटन टास्क या फिर ask them to consult a dictionary for understanding words या फिर ask them to write summary. हाँ जी बच्चों बताइए।
बहुत अच्छे बच्चों, बिल्कुल ठीक है, हंड्रेड परसेंट बच्चों इसका आंसर आपका फोर बनेगा। Ask them to write the summary, उसे उन्हें समरी लिखने के लिए कहना है। सीधी सी बात है, while asking learners to read the text silently the teacher should. तो सब बच्चे जब समरी लिखेंगे तो क्या करेंगे, उसको बड़े ध्यान से पढ़ेंगे, तो इसमें समरी सबसे बड़ा रोल प्ले करेगा। तो आंसर बच्चों आपका डी बनेगा। एग्जैक्टली, बहुत अच्छे बच्चों, ठीक है, ये बात करेक्ट हो गई हमारी। अब हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता है लेक्सिकल कोहेशन डिवाइसेस आर। तो बताओ बच्चों लेक्सिकल कोहेशन डिवाइसेस क्या होते हैं? सबसे पहली बात है लेक्सिकल जो होता है, लेक्सिकल का मीन्स है बच्चों ऐसे वर्ड्स जो जिनका इंडिपेंडेंट मीनिंग हो, और जब हम कोहेशन की बात करते हैं तो जोड़ने वाले, तो ऐसे डिवाइसेस क्या होते हैं? आंसर कीजिए। Words, phrases use for connecting ideas या vocabulary, स्ट्रक्चर्स या बच्चों पंक्चुएशन। बहुत अच्छे बच्चों, बिल्कुल वन बनेगा। सीधी सी बात है लेक्सिकल कोहेशन, अगर बच्चों कोहेशन की बात हो जोड़ने वाले, तो सीधी सी बात है वो कनेक्टर्स हो गए आपके, तो आंसर आपका वन बन जाएगा। करेक्ट बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। According to NCF 2005 a teacher should, teacher को क्या करना चाहिए? Help in enriching the learner's imagination, develop the learner self worth, expose the learner at least two language, या बच्चों concentrate on making the learner learn the text thoroughly. सब बच्चे बताएँ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर आपका क्या बनेगा। अब सबसे बड़ी बात है, देखो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें कुछ भी सोच सकते हैं कि भाई लर्नर की सेल्फ वर्थ बढ़ जाए, बहुत बिल्कुल जरूरी है, दो लैंग्वेज कम से कम सीखे बिल्कुल सही है, making learner learn the thoroughly बिल्कुल, लेकिन बच्चों एनसीएफ क्या कहता है हमें इस पे फोकस करना है, तो ये बच्चों वन बनेगा। बहुत अच्छे, मैक्सिमम बच्चों ने बता दिया आंसर कि एनसीएफ कहता है help in enriching the learners imagination, वो लर्नर की इमेजिनेशन को एनरिच करना चाहता है। दैट्स ग्रेट बच्चों, बहुत अच्छे। Question number twenty one, when a teacher uses realia, देखो सब बच्चे ध्यान से देखेंगे, realia to teach vocabulary and grammar, she, वो क्या करती है? तो सबसे पहले तो हमें बच्चों रियलिया को समझना है। सब बच्चे मुझे बताएँ रियलिया बेसिकली होता क्या है। तो बच्चों रियलिया का मीन्स होता है रियल ऑब्जेक्ट्स। क्या मीन्स होता है इसका, सब बच्चे बताएँगे। रियल ऑब्जेक्ट्स का जब आप यूज करते हैं किसी चीज को पढ़ाने में, वो रियलिया कहलाएगा। तो when a teacher use realia to teach vocabulary and grammar, she, वो क्या कर रही है बच्चों?
तो 100% is using role play as a learning device, using real objects, actions, या बच्चों यूजिंग कंप्यूटर टेक्नोलॉजी, या फिर टीचिंग थ्रू ट्रू स्टोरीज। बहुत अच्छे बच्चों, ये 2 बनेगा आपका, is using real objects, actions and actual life situations. That's great. देखो मुझे अच्छा लग रहा है और मुझे कॉन्फिडेंस भी आ रहा है कि सब बच्चे इस बार तो करके ही छोड़ेंगे और नाम भी रोशन करेंगे। I am feeling really great. बहुत अच्छे बच्चों। क्वेश्चन नंबर 23 क्या कहता है आपका? 23 कहता है a multi dimensional curriculum is one which. एक मल्टी डायमेंशनल करिकुलम में बच्चे क्या करते हैं? जी बच्चों बताइए। Caters to teaching of many subjects या ensures an all-round development of the learner, या फिर बच्चों they do, uh, go for spreading in, uh, spreads in various dimensions या covers comprehensive content areas. Very good, it would be 2. बहुत अच्छे बच्चों, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं आप। Ensures an all round development of the learners. Question number 24 पे आते हैं हम लोग। 24 कहता है to create and sustain interest in learning, हमें क्या करना चाहिए? What should we do? तो बच्चों ध्यान से देखो, learner should not be labelled as slow, या learner should be told stories, या फिर learners involve learners in activities, या make them teach each other. Activities में इन्वॉल्व करना है बच्चों, बहुत अच्छे सी आंसर कर दिया है आपने, दैट्स ग्रेट, वेरी नाइस जी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, which of the following descriptors can be used for assessing learners writing skills. देखो क्या कह रहा है, राइटिंग स्किल्स को आप कैसे असेस करेंगे। क्वेश्चन के बेसिकली आपको मींस पे जाना है, बेस पे जाना है। क्या असेस करना है लर्नर का? राइटिंग स्किल्स बच्चों, तो कैसे करेंगे? देयर रीडिंग एबिलिटी को देख के, देयर प्रोनाउंसिएशन एंड स्पेलिंग को देख के, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ आइडियाज, या फिर हैंड राइटिंग भी यूज। जी बच्चों बताइए। तो 100% बच्चों हम किस पे फोकस करेंगे? बी पे, exactly, their pronunciation and spelling. हाँ, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, अरे सॉरी, ये 3 बनेगा भाई, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ आइडियाज सबसे बड़ी चीज ये बनेगी आपकी सी, यानी कि which of the following descriptors can be used for assessing learners writing skills, तो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ आइडियाज, क्योंकि प्रोनाउंसिएशन अगर बच्चों हम देखेंगे स्पीकिंग स्किल्स में आ जाएगा, किस में आ जाएगा? स्पीकिंग स्किल्स में। डन, बहुत अच्छे बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आएँगे 26। 26 आपका कहता है when a teacher ask learners to जज the actions of characters in a story they have just read she expects them to. तो अगर हमें जज करने हैं कैरेक्टर के एक्शंस, तो बच्चों उसमें क्या टीचर चाहता है आपसे? आंसर करेंगे सब बच्चे।
तो क्या अंडरस्टैंड फैक्ट्स एज स्टेटेड? नहीं, फैक्ट्स को तो नहीं समझने की बात है। इवेल्युएट बिल्कुल हो सकता है, रीड बिटवीन द लाइंस नहीं हो सकता है, गो बियॉन्ड ये बच्चों इवेल्युएट करने से होता है, आपका इवेल्युएशन किया जा रहा है। जी बिल्कुल सही है। तो 26 का बच्चों आपका बी बनेगा। It's a kind of evaluation कि whether you have learn that particular text और नॉट, वो स्टोरी आप समझ में आई आपको या नहीं। क्वेश्चन नंबर 27 पे आते हैं। अब देखो क्या लिखा है। पहले टीचर की डेफिनेशन थी बच्चों friend, philosopher and guide, friend, philosopher and guide. अब टीचर क्या है? फैसिलिटेटर। तो कह रहा है as a facilitator of learning the teacher should, teacher को क्या करना चाहिए? Aim at finishing the syllabus in time, load learners with extra information, explain each, uh, lesson in detail, या बच्चों प्रोवाइड इनफ अपॉर्चुनिटीज। बताइए आप लोग क्या बनाएँगे? तो ये बच्चों बनेगा D, provide enough opportunity to expose learners to hear and use the language, तभी बच्चे उसको बेस्ट सीख पाएँगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। During dramatization, during dramatization when a teacher uses empathy, देखो एम्पैथी का मीन्स होता है बच्चों दूसरे के जगह पे खड़े होके देखना, उसकी जैसी सिचुएशंस में होना। As one of the descriptors of the assessing learners, she is assessing their ability. तो बताओ बच्चों कैसी एबिलिटी को असेस कर रही है? सिंपथाइज विद द कैरेक्टर, या फिर गेट इनटू द स्किन, या अप्रिशिएट, या बच्चों क्रिटिकल एनालाइज। ये टू बनेगा, get into the skin of the character, मतलब बिल्कुल उस कैरेक्टर की खाल में चले जाना, स्किन में चले जाना। जी आकांक्षा, बिल्कुल सब बच्चों के दिख रहे हैं, लेकिन मैं ऑप्शंस पे कम ध्यान दे रहा हूं, बस इतना देख रहा हूं कि सब बच्चे आंसर कर रहे हैं, है ना बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग यहाँ पे 29, a good summative assessment should have which of the following qualities. तो बच्चों गुड समेटिव असेसमेंट में क्या-क्या क्वालिटीज होनी चाहिए? समेटिव असेसमेंट को जानते हैं जो बच्चों फाइनली होता है, तो be reliable without bias, test mainly structures, या have very few grammar questions, या फिर test the full year syllabus. क्या बनाएँगे आप? तो 29 का हमारा बच्चों क्या होना चाहिए आंसर? जी शिवा, इट्स ऑल राइट। बच्चों हमारा इसका आंसर 1 बनेगा, वो रिलायबल हो और विदाउट बायस हो, है ना। तो उसमें बायस नहीं होना चाहिए। जैसे आजकल आप देखते हैं यूपी टेट का पेपर लीक हो गया तो वो बायस था कहीं ना कहीं, वो कैसा था बच्चों? बायस था, रिलायबल नहीं था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
पोएट्री रेसिटेशन क्या कहता है बच्चों आपसे? पोएट्री रेसिटेशन हेल्प्स लर्नर्स, ये लर्नर्स को कैसे हेल्प करता है? Learn proper intonation and stress, understand same sound, learn rhythm या बच्चों लर्न राइम्स। सारे के सारे सही लग रहे हैं। तो बताओ बेसिकली इसमें से क्या बनेगा? तो बताओ पोएट्री रेसिटेशन मतलब पोएट्री का गाने से हमें क्या मिलता है? Intonation, same sound word, rhythm या बच्चों राइम्स। बच्चों सब लोग देखेंगे सबसे बड़ी चीज जो होती है वो हमारी पोएट्री की होती है रिदम। आंसर आपका सी बनेगा, लर्न रिदम, क्योंकि रिदम ही सबसे बड़ी चीज है किसकी? हमारी पोएट्री की, और पोएट्री से हम वही सीखते हैं। ठीक है बच्चों, सो क्वेश्चन नंबर 30 का आंसर हमारा क्या बनेगा? 3, लर्न रिदम। तो चलिए बच्चों आज का वर्क हम इतना ही करेंगे। आज हमारे 30 क्वेश्चंस पूरे हो चुके हैं। इवनिंग में फिर मिलते हैं 6 पीएम आपसे फिर से दोबारा मिलेंगे और फिर से क्वेश्चंस करेंगे। सब बच्चे आते रहे, हम बहुत सारे क्वेश्चंस कर जाएँगे इसी टाइम पीरियड में, और बीच में आपकी एक मैराथन भी होने वाली है, तो मैराथन को भी बच्चों इसमें जोड़ेंगे। क्या ये क्लियर है सब बच्चों को? ठीक है, ठीक है पारुल, राइट, थैंक यू बच्चों। हाँ जी बिल्कुल शिवा, मैंने भेज दिया है, फॉरवर्ड कर दिया है, वो दिन में हो जाएगा अगर नहीं हुआ है अभी तक तो। थैंक यू बच्चों, bye bye, have a, have a good morning and have a good day, thank you. बिल्कुल ठीक है बच्चों, हम उसी तरह से कर रहे हैं जैसे जैसे आप बोल रहे हैं। अभी हम PEDAGOGY पे ज्यादा ध्यान रहे हैं जी। श्री राम भारती जो भी बिहारी, श्री राम बिहारी बेटा जो भी आप कह रहे हैं, हमने आपको बताया कि अभी हम सिर्फ PEDAGOGY पे वर्क कर रहे हैं, तो अभी उन्हीं क्वेश्चंस को देखेंगे, है ना। थैंक यू बच्चों।